नमस्कार दोस्तों, आज जो टॉपिक लेके आए हैं रियली बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, स्पेशली फॉर वुमेंस और सभी के लिए। बात तो हम करेंगे Mary Beactrice Kenner के बारे में, लेकिन क्या इसका असर दुनिया की सारी औरतों पे पड़ता है, एक सवाल वो भी उठता है। तो स्टार्टिंग जो फेस है ना वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, थोड़ा सा समझने की कोशिश आप भी कीजिएगा, मैं समझाने की कोशिश करूँगा। दो करोड़ तीस लाख girls अपना कॉलेज इसलिए छोड़ देती हैं क्योंकि उन्हें पीरियड्स स्टार्ट हो जाते हैं। जस्ट you think amazing. और सबसे वर्स्ट क्या है India में कि मात्र जो सैनिटरी पैड्स होते हैं वो सिर्फ बारह परसेंट महिलाओं, girls या लड़कियों के पास तक पहुंच पाते हैं। सबसे और ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन toilet कंडीशन, वहाँ पे जहाँ पे ये पैड चेंज किए जाते हैं तो वहाँ की जो toilet कंडीशन होती है उसमें से सत्तर परसेंट जो महिलाएं होती हैं वो इसे बहुत ज़्यादा गंदा मानती हैं अपने पीरियड टाइम को। दूसरी चीज़ दोस्तों ये है सबसे लो अवेयरनेस इस मामले में, और इकहत्तर परसेंट महिलाएं, आ, मैं महिलाएं तो नहीं कहूँगा इस मामले में, girls को मालूम ही नहीं होता है कि पीरियड्स उन्हें होने हैं या इसके बारे में उनके कोई उन्हें इन्फॉर्मेशन ही हो जाती, तब हो जाते हैं तब माँ उन्हें समझा देती है कि ऐसा होना है। रियली दोस्तों, तो यहाँ पे बात तो हम कुछ अलग टॉपिक पे कर रहे हैं, लेकिन मैं नाम Mary Beactrice Kenner का ले रहा हूँ, तो क्यों हमें इन्हें thanks बोलना चाहिए सब वुमेंस के लिए, पहली बात तो ये। और आपको क्या एक्चुअली मालूम है, जो इन्वेंट किए थे वो Mary Beactrice Kenner ने किए थे वुमेंस के लिए सैनिटरी बेल्ट एंड पैड्स। जानते हैं क्या है खास इनके बारे में और क्या इन्होंने पूरे वर्ल्ड की जो सिचुएशन थी वो बदली और इनके साथ उससे पहले क्या हुआ, एक वो भी बहुत बड़ा सवाल होता है। इनका जो लाइफ साइकिल रहा दोस्तों वो रहा उन्नीस सौ बारह में इनका जन्म हुआ था। तीस साल इन्होंने स्ट्रगल लगा दिए सिर्फ सैनिटरी बेल्ट इन्वेंट करने में, और दो हज़ार छह जनवरी को इनकी डेथ हो गई। मतलब लाइफ साइकिल टोटल मिला के तिरानवे ईयर का रहा। दूसरी चीज़ दोस्तों, ये काली वुमेन थी इसलिए इनका फ़ोटो ब्लैक है। अब यार काली या गोरी का क्या मतलब, मतलब आज के हम स्टैंडर्ड से तो दोस्तों जैसे India में हिंदू मुस्लिम होता है ना, तो वैसे ही यूएसए में ब्लैक एंड वाइट होता है। मतलब गोरा अंग्रेज है तो वो ज़्यादा प्रेफर करती है यूएस कंपनियां, काला अंग्रेज है तो थोड़ा सा अरे यार ये तो हमारे फेस से ही नहीं मिलता तो ये अंग्रेज़ कैसे हुआ, मतलब ये हमारी कम्युनिटी का तो बंदा ही नहीं है। तो इनका जो जन्म हुआ था मोरियो नॉर्थ कैरोलिना में, यूएसए में इनका जन्म हुआ था और ये वहीं की रहने वाली थी और वहीं से अपने आविष्कार करते चले आए थे। लेकिन इनके आविष्कार का क्या बड़ा बिग रीज़न था, एक वो भी है। लेकिन उससे पहले सबसे ज़्यादा पेटेंट लेने वाली यूएसए में, गवर्नमेंट पेटेंट लेने वाली ये इकलौती ऐसी महिला थी जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा पेटेंट लिए यूएसए गवर्नमेंट से। दूसरी चीज़ दोस्तों ये है कि इन्होंने जो फर्स्ट अपना प्रोडक्ट, वैसे बहुत सारे आविष्कार किए जिसकी मैं टोटल मिला के इस पार्टिकुलर एक छोटे से टाइमिंग वीडियो में डिस्क्राइब नहीं कर सकता। जैसे कि दोस्तों सैनिटरी बेल्ट हो गई, मॉइस्चर रेजिस्टेंट पॉकेट हो गई, toilet टिश्यू होल्डर हो गया जो कि नॉर्मली बहुत ज़्यादा लोग जानते होंगे जो toilet में रखे होते हैं, और दोस्तों हार्ड सरफेस ट्रे हो गई। तो इस तरीके के उन्होंने बहुत सारे इन्वेंशन किए और उसके पेटेंट भी लिए। लेकिन मैक्सिमम यूएसए कंपनियां तो रिजेक्ट कर देती थी या होल्ड पे डाल देती थी, क्योंकि दोस्तों ये ब्लैक वुमेन थी। आप ये सोचिए कि एक सैनिटरी बेल्ट को मतलब पेटेंट लेने में चार साल लग गए। क्यों? क्योंकि ये ब्लैक वुमेन थी, इसलिए इन्हें हर कोई कि अभी नहीं थोड़ी देर के बाद तब पेटेंट मिला तो कंपनियां एग्री नहीं थी भाई, सब ब्लैक वुमेन थी। तो परेशानी तो ये थी ना काले गोरे का सर, जैसे कि India में यार तू तो मुसलमान है भाई, अरे यार तू तो हिंदू है, मैं तेरे से क्यों काम करवाऊँ। तो वही हिसाब इनके साथ हुआ Mary Beactrice Kenner के साथ, और बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ हुई। लेकिन क्या इन्हें मतलब प्रेरणा कहाँ से मिली, क्या इन्वेंशन क्या दिमाग में आने लग गए बचपन में, जैसे कि मुझे वीडियो बनाने की प्रेरणा कहाँ से मिली। तो दोस्तों इनके थोड़े से बैकग्राउंड में भी जाना ज़रूरी है उस मामले में। तो सबसे पहले बात करें इनके फादर के मामले में, तो इनके फादर ने जो मैक्सिमम लोग यूज़ ही करते होंगे आयरन प्रेस, वो इनके पापा ने पेटेंट लिया था। और इनके दादा उससे भी ज़्यादा मतलब एक अच्छे मतलब इन्वेंटर थे। तो उन्होंने जो मतलब ट्रेन की ट्राई कलर लाइट्स होती है, जैसे कि येलो हो गई, रेड हो गई, तो उसे इन्वेंट करने में मदद की थी। और जो आज की डेट में आप हॉस्पिटल जाते तो स्ट्रेचर आ जाता है एकदम भागता हुआ, तो वो स्ट्रेचर जो था इन्हीं के पापा ने उसका पेटेंट ले रखा है, मतलब इन्वेंशन जो किया था इन्हीं के पापा ने किया, मतलब ग्रैंड फादर ने किया था, दादा ने। दूसरी चीज़ सबसे मतलब सिस्टर की बात की जाए तो बोर्ड गेम्स मतलब टोटल मिला के सभी आविष्कारक थे घर में। लेकिन उन्होंने फर्स्ट आविष्कार दोस्तों कब किस उम्र में किया था? मात्र छः साल की उम्र में। आप समझ सकते हैं कि कोई बच्चा India में तो घास फूस ही खाते खाते <laughs> दस बारह साल का हो जाता है। तो यहाँ पे इन्होंने जो छः साल की उम्र में इन्वेंट किया था वो मुझे नहीं लगता कि दोस्तों कोई घर आज की डेट में ऐसा होगा जो दरवाजे को खोलता बंद नहीं करता होगा। तो जो हिंज है वो इन्होंने ही इन्वेंट किया था। वो बात अलग है दोस्तों की फैमिली का फुल सपोर्ट रहा होगा कि हाँ ये है, शायद पूरी मदद किसी और ने की हो, लेकिन पेटेंट इन्हीं के नाम पे हुआ था। तो इसलिए कहते हैं कि छः साल की उम्र में इन्होंने गेट के हिंज का आविष्कार कर दिया था। अब दूसरी चीज़ ये है कि तब उन्होंने लाइफ साइकिल समझा, स्पेशली वुमेंस को समझा कि हाँ यार इस तरीके की प्रॉब्लम होती है। पंद्रह साल के बाद इन्हें भी खुद रियलाइज़ होने लगा कि हाँ यार मुझे भी पीरियड्स हो रहे हैं, यार इस चीज़ का क्या सोल्यूशन हो सकता है। बहुत सारे आविष्कार किए, बहुत सारी चीज़ें यूज़ करके देखी। पहले की दोस्तों इस तरीके की पैंटीज़ होती थी जो कि नॉर्मली हम सैनिटरी बेल्ट कह रहे हैं। तो यहाँ पे आज की डेट में एक फैशन हो गया नॉर्मली हर कोई यूज़ करने का, लेकिन बहुत सारी वुमेंस आज की टाइम में भी ड्यूरिंग दी पीरियड्स टाइम ही यूज़ करती हैं अनदर नो कि रिक्वायरमेंट नहीं है तो क्यों पहने। तो वही हिसाब था कि यार पीरियड्स के टाइम ऐसा क्या करा जाए और किस तरीके से। पहले तो दोस्तों प्रॉब्लम क्या है कि पहले रुकाना, उसी के बाद तो हम सैनिटरी या मॉइस्चर रेजिस्टेंट पैड का यूज़ करेंगे, तो वो चीज़ थी। तो पहले इन्होंने सैनिटरी बेल्ट इन्वेंट की, बताया लोगों को कि अवेयर किया उसके बारे में कि हाँ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। बहुत सारे डिफरेंट डिज़ाइन आए, बहुत सारी कंपनियों ने एक्सेप्ट भी करा, लेकिन फिर भी ब्लैक वुमेन थी, हर कोई अरे यार इसका लेंगे तो यार लोग ख़रीदेंगे नहीं, इसका फ़ोटो लगेगा तो लोग ख़रीदेंगे नहीं। फिर उन्होंने कोशिश की कि चलो मेरा नाम मत दो, मेरा कुछ मत दो, मेरी कोई पहचान मत बताओ, एटलीस्ट आप मार्केट में प्रोडक्ट तो निकालो। मैन्युफैक्चरर्स के पास नहीं बताया उन्हें, तो फाइनली माने तो मैन्युफैक्चरर के पास निकाला। तो जैसे कि दोस्तों किसी चीज़ पर आपने पेटेंट लिया है तो आप उसके एक तरीके से बाप बन चुके हैं, नाजायज़ नहीं रियल बाप बन चुके हैं, क्योंकि आपने पूरी अपना लाइफ का एक बहुत बड़ा टाइम, तीन दिन में इवेंट किया डजेंट मैटर, लेकिन लाइफ का वो तीन दिन का टाइम आपके लिए वो पूरी गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन जाता है, तब तक वो प्रोडक्ट यूज़ हो रहा है। तो दोस्तों ये तो प्रोडक्ट कभी ख़त्म होने वाले नहीं है। तो दोस्तों पहले ये थी, फिर अचानक से रूप ये बदला पैंटीज़ के मामले में बात की जाए तो, और जो पैड थे, पैड्स में आपको कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखा है, क्योंकि जो मेनली टेक्नोलॉजी यूज़ की गई वो पैड के अंदर ही की गई। सबसे पहली बात कुछ इस तरीके के पैड थे, कभी-कभी ये जो एब्जॉर्बसिटी थी इसकी वो बहुत ज़्यादा मतलब ज़्यादा नहीं थी। आपको मतलब स्पेशली गर्ल्स को कहूँ तो वो खुद रियलाइज़ कर सकती है, उन्हें तीन से चार, आज से नहीं, आज से बीस साल या पच्चीस साल पहले बात करूँ तो मैं, कि तीन चार या पाँच बार भी पैड चेंज करने पड़ रहे हैं। बट आज की डेट में बहुत ज़्यादा, क्योंकि जो मतलब कॉटन यूज़ की जाती है ज़्यादातर वो इतनी हाई कंप्रेस होती है, उसमें आप एक लीटर भी पानी डाल देना वो हो नहीं सकती, बट इट्स नॉट पॉसिबल, क्योंकि जो पैड की कैपेसिटी है वो मैक्सिमम वुमेन के कि जो उसका पीरियड्स के साइकिल में जो भी ब्लड का आउटलेट रहता है तो उसी हिसाब से जो कि नॉर्मली 300 साढ़े तीन सौ एम एल के आसपास रहता है, तो वही मैक्सिमम कैपेसिटी मानी जाती है, उसी हिसाब से पैड्स को डिज़ाइन किया जाता है। तो ये कुछ चीज़ें थी मैरी बैक्ट्रिक्स के बारे में। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, क्योंकि ऐसा डिस्क्रिप्शन देना एक पार्टिकुलर छोटी सी वीडियो में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि हर चीज़ पार्टिकुलर चीज़ मतलब दौरान आपको समझाना।
तो दोस्तों ये कुछ थी, क्योंकि पूरी डिटेल, क्योंकि बहुत सारी डिजीज़ भी होती है, बहुत सारी वुमेंस तो दोस्तों ड्यूरिंग दी क्यों वो बता ही नहीं पाती कि यार मेरे ए, मतलब मैं बात करूँ वजाइना में या मेरे वॉल्वो में इस तरीके की प्रॉब्लम हो चुकी है जो कि आगे बढ़ के वो कैंसर की एक डिजीज़ बन जाती है और जो अपने पति को भी शेयर करने से शर्माती है। उसके बाद उनका कैंसर इतना बढ़ चुका होता है जो कि कंट्रोल करना नामुमकिन हो जाता है। उसकी वजह से बहुत सारी डिजीज़ मतलब इंडिविजुअल भी चल रही होती है और फिर डेथ हो जाती है। तो वो सबसे बड़ी चीज़ है अवेयरनेस, और वो ही सबसे कम है हमारे India में। दोस्तों कोशिश की है एक छोटी सी एक रोमांचक स्टोरी बताने की, आप दिल पे मत लीजिएगा, आप बस स्टोरी समझ के हो सके तो अपने फ्रेंड को शेयर कीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं दोस्तों, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।